Welcome to our channel. जैसा कि हमने कहा था कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से लेकर मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, तो आज हम लोग यहाँ पर जानेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर जो आपकी बुक से ही है और बुक से लिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है what is the scientific name of prawn. Prawn का साइंटिफिक नेम क्या है? मैक्रोब्रैंकियम रोजनबंगाई, जिसका साइंटिफिक नेम होता है झींगा, जिसको हिंदी में कहा जाता है। इसके अलावा बहुत से आपको क्वेश्चंस मिलते जाएंगे और आप देखते जाइएगा। सेकेंड क्वेश्चन है कि what is the phylum of prawn. Prawn का फाइलम क्या होता है? Arthropoda. Which plant produce the unisexual cone? Pine, junipers या सेडार भी कहा जाता है। सेकेंड, उसके बाद का क्वेश्चन है animal which hairy skin. Hairy skin किस एनिमल का होता है? मैमल्स का होता है, ठीक है। उसके बाद के क्वेश्चंस है क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास animals with, animals with vertebrates. Vertebrates backbone जिसको कहा जाता है उसको वर्टिब्रेट्स भी कहा जाता है। और animals with the three pairs of legs arthropodas होते हैं। उसके बाद है which type of plants have autotrophic nutrition, किसमें हो जिसको स्वपोषी कहा जाता है, तो क्लोरोफिल युक्त पौधों में होता है। उसके बाद आता है which scientist is called the father of medicine, Hippocrates जिसको कहा जाता है ही, हिपोक्रेटस उनका नाम था। उसके बाद है which scientific is the first use the word taxonomy, और डी कैडोल था उनका नाम। उसके बाद आता है what is the lowest level of biological classification, तो स्पेसीज है। विच क्लास ऑफ एनिमल्स जिसके टेसिल्स जो सिचुएटेड होता है स्कर्टम में, वो मैमल्स होते हैं। Name the spiny skin starfish. उसके बाद का क्वेश्चन है who is the father of taxonomy. Taxonomy के, टैक्सोनॉमी के फादर को किसको कहा जाता है, जिसको हम लोग कार्लस, कार्लोस लीनियस भी कहा जाता है, सॉरी का, सॉरी कारोलस लीनियस है। उसके बाद father of classification, modern classification भी वह उन्हीं का नाम है, कारोलस लीनियस या कार्ल लीनियस कहा जाता है। उसके बाद का क्वेश्चन है एस्पेरोमाइटिस क्या, एस्पेरोमाइटिस किसको कहा जाता है, तो spermatids are seed producing plants होते हैं। Write the scientific name of these. Ostrich का नाम क्या है, जैसे मैंने लिख रखा है। पिजन्स का नाम क्या है, कोलंबिया लिविया, कोलंबा लिविया जिसको कहा जाता है। पिकॉक का है पाबो क्रिस्टे क्रिस्टनस। उसके बाद आता है सत्रह नंबर क्वेश्चन है who is the father of zoology. Father of zoology अस्तर अरस्तु को कहा जाता है और उनका बुक उन्होंने लिखा था हिस्टोरिया एनिमेलियम। फिर थियोपेट्रस है, थियोफेट्रस फादर ऑफ बॉटनी जिनको कहा जाता है, उनका बुक था हिस्टोरिया प्लांटोरियम। लेमार्क हैं जिनको फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है, उनका बुक था फिलोसफी, फिलोसफी जूलॉजिक, ठीक है।
आगे क्वेश्चंस आते जाएंगे और आप देखते रहिएगा, ठीक है, और जो हमारे चैनल को देखते रहिए। तो इस तरह से हम और भी आगे क्वेश्चंस आप लोग के लिए लेते आएंगे। हमारा ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है और इसमें हंड्रेड क्वेश्चंस भी मिल सकते हैं हमें। तो बस किताब को ढंग अच्छे से पढ़िए, मीन्स क्या है, गहरी स्टडी के साथ, ताकि आने वाले क्वेश्चंस के आंसर आप खुद भी दे सकते हैं। फिर भी हम कोशिश तो इसके साथ हमारे इस चैनल को आप देखते रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और भी बच्चों को शेयर ज़रूर करिए ताकि इनसे उनको भी लाभ मिल सके। और भी हम नए क्वेश्चंस और नए वीडियो के साथ आपके साथ मिलते रहेंगे। Thank.